हाल ही में सरहद पार मुस्लिम मुल्क से एक खबर सामने आई है, जिस पर लंबे समय से सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई चल रही है। खबर है कि मदीना मस्जिद को गिराया जाने वाला है, उसे अवैध घोषित कर दिया गया है। ये फैसला लेना जितना ही आसान है, उतना ही इससे धार्मिक तनाव उत्पन्न हो सकता है, हालात बिगड़ सकते हैं। लेकिन स्थिति ऐसी है कि इस निर्णय को वापस भी नहीं लिया जा सकता, क्योंकि वजह ठोस है। इस फैसले से बहुत कुछ बदल सकता है, जिसके आसार धीरे धीरे पाक की जनता में आक्रोश के रूप में नजर आ रहे हैं। आज की वीडियो में हम मदीना मस्जिद से जुड़े विवाद पर विस्तार से बात करेंगे, जिसमें इसके विवाद, इस पर लिया गया फैसला और फैसले से हो रहे बवाल, हर कुछ पर बारी बारी से बात करेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं Hcn News और मैं हूं आपके साथ निशा कश्यप। दरअसल पड़ोसी देश पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने कराची के तारिक रोड इलाके में स्थित मदीना मस्जिद को गिराने का आदेश बरकरार रखा है। दरअसल मस्जिद प्रशासन ने एक याचिका दायर कर सुप्रीम कोर्ट से इसकी समीक्षा की मांग की थी, जिसके बाद अब एससी ने ये याचिका को खारिज करते हुए कहा कि अदालत अपना फैसला नहीं बदल सकती। आपको बता दें कि ये मस्जिद तारिक रोड के पास एमएटी पार्क की जमीन पर अवैध रूप से बनाई गई थी। इस पार्क की जमीन पर एक दरगाह और एक कब्रिस्तान को भी अवैध तरीके से बनाया गया, जिसके बाद इन सभी अवैध निर्माणों को सुप्रीम कोर्ट ने गिराने का आदेश दे दिया। वहीं पाकिस्तान के न्यूज चैनल के मुताबिक मस्जिद के प्रशासन ने एक याचिका दायर कर सुप्रीम कोर्ट के 28 दिसंबर के आदेश पर पुनर्विचार करने की मांग की थी। मस्जिद प्रशासन ने अपनी दलील में कहा कि जिला नगर निगम ने उसे मस्जिद खाली करने के लिए एक नोटिस जारी किया है, लेकिन चूंकि डीएमसी ईस्ट के पास जमीन का मालिकाना हक नहीं है, इसलिए उसके पास इस तरह के नोटिस जारी करने का अधिकार नहीं है। याचिका में कहा गया कि मस्जिद के लिए पीएमसीएचएस द्वारा आवंटित की गई थी और निर्माण कानून के अनुसार भवन योजना की मंजूरी के बाद किया गया था। उन्नीस सौ चौरानवे में मस्जिद के निर्माण के लिए सभी कानूनी औपचारिकताएं पूरी कर दी गई थी। आपको बता दें कि इस पूरे मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश गुलजार अहमद की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय पीठ कर रही है। पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने मंगलवार को कोर्ट से अपील की कि यह मामला धार्मिक तनाव को जन्म दे रहा है, इसलिए वो अपने फैसले की समीक्षा दोबारा करें। जस्टिस अहमद ने अटॉर्नी जनरल को बताया कि सिंध की सरकार मस्जिद के लिए कोई दूसरी जमीन दे सकती है। अटॉर्नी जनरल खान ने सर्वोच्च न्यायालय से फैसला को पलटने की अपील करते हुए कहा कि उन्हें पता है कि मस्जिद के लिए जमीन उपलब्ध कराना राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है, लेकिन जब मस्जिद निर्माण के लिए नई जमीन आवंटित नहीं हो जाती तब तक मस्जिद को गिराने का फैसला स्थगित किया जाना चाहिए। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सिंध सरकार मामले में पक्षकार नहीं है। उन्होंने अनुरोध किया कि चीफ जस्टिस मस्जिद को गिराने का आदेश जारी करने से पहले सरकार से विस्तृत रिपोर्ट मांगे। आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें Hcn News. धन्यवाद।